हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। तो आपको बता दें, आज हम करने जा रहे हैं फोर्थ वीक अप्रैल के इंपॉर्टेंट Current Affairs। तो जो लोग ये चैनल पहली बार देख रहे हैं, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको बता दें, हम लोगों ने दो नई सीरीज शुरू करी है। पहला, आप लोगों को डेली पीडीएफ जो है वो हमारी ऐप पे और टेलीग्राम पे मिल जाता है, जिसको आप लोगों का काम है दिन में सिर्फ दो या तीन मिनट हार्डली अपने निकाले, पाँच दस मिनट का टाइम देके इसको एक बार रीड कर लीजिए। उसके बाद आप लोगों का एक टेस्ट हम लोग कंडक्ट करवाते हैं ऐप पे, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। उसके बाद आप लोगों को ये सीरीज मिलती है रिवीजन के तौर पे, जिसमें हम टॉप थर्टी क्वेश्चंस को डिटेल में डिस्कस करते हैं। अब एक नई सीरीज हम लोगों ने शुरू करी है Current Affairs को लेके ही, जिसका नाम है क्विक रिवीजन, जिसमें आप लोगों को यूट्यूब में ही पाँच सेकंड का मैक्सिमम क्वेश्चन के लिए आंसर करने के लिए टाइम मिलता है और आप लोगों को उसका आंसर करना होता है। और आपको मैं बता दूं, अगर आप लोग ये चार चीज़ें कर लेते हैं तो आप लोगों का Current Affairs पे एक बहुत अच्छा होल्ड बन जाएगा और ये आपको ज़्यादा समय तक याद रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को। वीडियो शुरू करने से पहले बता दूं कि जो बच्चे हमारे साथ जुड़े हैं, आज आप लोगों का टेस्ट है सी सैट का, जो कि जे के एस के हम लोगों ने टेस्ट सीरीज स्टार्ट करी है। इसका सात मई को टेस्ट था दूसरा, ये आप लोगों को बहुत जल्द मिल जाएगा। थोड़ा सा डिले हुआ है बट ये आप लोगों को अवेलेबल हो जाएगा, आप लोग ये ले सकते हैं। इसके साथ साथ ही Jkssb की जो क्लासेस है फाउंडेशन कोर्स की वो चल रही हैं, आप उसमें भी ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पे आपको ये क्लासेस मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट किए। कुछ क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं तो ध्यान से सुनिएगा। अभी हाल ही में इंडिया का टॉलेस्ट बाबा साहेब भीमराव रामजी यानी कि बी आर अंबेडकर जी का एक स्टैचू जो है वो अनवील करा गया है, जो उनकी एक सौ बत्तीसवीं बर्थ एनिवर्सरी के दिन किया गया था। अब ये कब होती है? ये की जाती है फोर्टीन्थ अप्रैल को हर साल मनाई जाती है। साथ ही साथ आपको बता दूं, इन्हें फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन भी कहा जाता है, आर्किटेक्ट ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन भी कहा जाता है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। अब ये कहाँ पे किया गया है? तो देखो, ये किया गया है तेलंगाना में। तेलंगाना में जो सीएम है वहाँ के सीएम के चंद्रशेखर राव जी, इन्होंने इसको किया है। तो यहाँ पे ये पॉइंट याद रखिएगा। अब देखो ये चीज़ें किस तरीके से इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, जैसे कि अभी रिसेंटली यहाँ पे ये था बी आर अंबेडकर जी की एनिवर्सरी थी, तो बहुत सारी जगहों पे, अलग-अलग जगहों पे बहुत सारे इवेंट्स हुए थे इन्हीं को सम्मानित करते हुए, जिसमें दिल्ली में भी इन्होंने हाल ही में एक अवार्ड देना शुरू करा है। बट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो यहाँ पे हम लोग डिस्कस करते हैं वो है ये स्टैचू जो हाल ही में किया गया है। इसके साथ साथ आपको ये भी याद रखना है कि इसकी टोटल हाइट कितनी है, ये एक सौ पच्चीस फीट का है, ठीक है। और एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको याद रखना, एक भारत गौरव टूरिस्ट ट्रेन जो है वो चलाई गई है, अंबेडकर सर्किट से फ्लैग ऑफ करी गई थी, जो कि कहाँ पे है, ये है न्यू दिल्ली में। तो ये पॉइंट भी याद रखिएगा। ये सब चीज़ें जो है इनके जन्म दिवस पे करी गई थी, तो ये पॉइंट आप लोग याद रखना। अब अंबेडकर जी से थोड़े से पॉइंट आ, मैं आपको बता देता हूँ जो स्टैटिक जीके में पूछे जाते हैं। अगर आपसे पूछा जाएगा कभी कि जन्मभूमि कहाँ पे कहा जाता है, यानी कि जहाँ पे इनका बर्थ प्लेस हुआ था वो है मध्य प्रदेश में एक जगह है माऊ, वहाँ पे। इसके अलावा एक आपको याद रखना है शिक्षा भूमि। शिक्षा भूमि जो है जहाँ पे इन्होंने शिक्षा प्राप्त करी थी, पढ़े लिखी पढ़ाई करी थी इन्होंने अपनी, वो है लंदन में, ये कहा जाता है यूनाइटेड किंगडम में। इसके अलावा आ जाती है आपकी दीक्षा भूमि, जहाँ पे आ, इन्होंने क्या किया था, इन्होंने बुद्धिज़्म को अपनाया था। दीक्षा भूमि कहाँ पे है, ये आपकी है नागपुर में, यानी कि महाराष्ट्र में। और लास्ट में आप लोग याद रखना महापरिनिर्वाण भूमि, जहाँ पे इन्होंने अपने शरीर को त्याग दिया था। इस जगह का नाम ये कहाँ पे है, ये है दिल्ली में। तो ये चारों आपसे पूछी जा सकती हैं। बी आर अंबेडकर जी से रिलेटेड अगर क्वेश्चन आएगा तो ये पूछा जा सकता है। नेक्स्ट पे आते हैं, according to the logistic performance index and its indicators report release by World Bank in April 2023, India का क्या रैंक रहा है और कौन सी ऐसी कंट्री है जिसने टॉप किया है। तो देखो इंडिया का रैंक रहा है यहाँ पे थर्टी एट और टॉप किया गया है सिंगापुर के द्वारा। ठीक है, इसी के साथ ही अभी मई में आ, आप लोगों को बता दूं तो वर्ल्ड का आ, जो हमारा प्रेस इंडेक्स प्रेस इंडेक्स आता है, इसमें इंडिया का रैंक जो है वो गिरा है गिरा है पहले के कंपैरिजन में। पहले के कंपैरिजन में जो आपका रैंक था इस बार और कम हुआ है। इस बार इंडिया का रैंक रहा है यहाँ पे 161। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में इंडिया का रैंक रहा है 161 और अगर टॉप पूछा जाएगा तो वो नॉर्वे ने किया था। ये जो इंडेक्स आते हैं, देखो पुराने वाले आप लोगों को याद नहीं रखने, आप लोगों को रिसेंट वाले ही याद रखने हैं, क्योंकि अब ये वाले आपको पूछे जाएंगे। या फिर आप एक बार ज़रूर ये डेट चेक कर लेना कि आपको पेपर में क्या पूछी गई है। ठीक है, जो भी आपको क्वेश्चन होगा एग्जाम में अगर आएगा तो उसको एक बार देख लेना। अब इसके साथ साथ एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये इंडेक्स रिलीज कौन करता है, तो ये वर्ल्ड बैंक का नाम भी याद रखना। ठीक है, वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, वो है वॉशिंगटन डीसी में। ठीक है, वॉशिंगटन डीसी यूएसए में है। और इसके इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि इस समय इसके चेयरमैन कौन बनेंगे, वो है अजय बंगा जी। ये अभी हाल ही में हुआ है, अभी ये मई एंडिंग में अपनी पोजीशन को जो है वो संभालेंगे। तो बट याद रखना इस समय ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा कि इसके प्रेसिडेंट कौन है। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं। United Nation International Mother Day Earth Day जो है ये ऑब्जर्व किया जाता है, जिसको हम अर्थ डे के नाम से भी जानते हैं। ये पूरे ग्लोब में कब ऑब्जर्व किया जाता है, ये पूरे आ, दुनिया में मनाया जाता है 22 अप्रैल के दिन, ठीक है। इसके साथ साथ एक आप लोगों के लिए होमवर्क है, आपको बताना है अर्थ और हम लोग कब ऑब्जर्व करते हैं, वो टाइम और डे मुझे आप लोग बता दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। ये होमवर्क है क्योंकि लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने इसको किया था, डिस्कस किया था। तो यहाँ पे इस पॉइंट को याद रख लेना, अर्थ डे हम लोग मनाते हैं 22 अप्रैल के दिन। नेक्स्ट पे आते हैं, अभी कौन सी कंपनी है जिसने अनाउंस करा है अपने plans to set up the first green hydrogen microgrid project in Leh region Ladakh. तो देखो यहाँ पे जब कभी भी बात होगी ग्रीन हाइड्रोजन की, वो आपको बता दूं ये काफी इंपॉर्टेंट होगा। बहुत सारे इवेंट्स हो रहे हैं, इंडिया बहुत ज़्यादा स्ट्रेस यहाँ पे रख रहा है कि हर एक चीज़ में कोशिश की जाए कि इसमें डोमिनेट किया जाए दुनिया को, तो इसी के लिए ये सब चीज़ें जो है वो आपके सामने हो रही है। अब यहाँ पे बात की जाती है कि किस कंपनी ने कहा है, तो ये है यूनिकॉप्स टेक्नोलॉजी लिमिटेड। इन्होंने आ, ये अनाउंस करा है कि वो अपना पहला first green hydrogen microgrid project जो है वो लेह रीजन में यानी कि लद्दाख में ये बनाएंगे। पच्चीस किलोवाट इसका टोटल जो होगा, उसको ज़्यादा आपको डिटेल में नहीं जाने की जरूरत, आपको बस ये कंपनी का नाम याद रखना है और ये कहाँ पे बना रहे हैं। नेक्स्ट पे आते हैं, कौन सी स्टेट ऐसी है जहाँ पे rapid action mobile B S L three advanced augmented network यानी कि रामबान। अब जो बच्चे तो तैयारी कर रहे हैं एग्जाम्स की, जैसे बैंकिंग के हो गए, इंश्योरेंस के हो गए, आपको इस रामबान की फुल फॉर्म को याद रखना है। क्या है, वापस रिपीट कर देता हूँ, rapid action mobile B S L three advance augmented network. Paper में आपसे सीधा पूछा जाएगा आर स्टैंड्स फॉर या एम स्टैंड्स फॉर, ये बहुत बार पूछा जा रहा है आजकल। अब इन्होंने जो किया है यहाँ पे आ, इंडिया का पहला और एशिया का भी पहला मोबाइल बायोसेफ्टी लेवल थ्री लेबोरेटरी इन्होंने जो है डिस्प्ले करी है जी ट्वेंटी मीटिंग में। ये कहाँ पे की गई है? तो देखो जी ट्वेंटी मीटिंग वैसे भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जितने भी इवेंट्स हो रहे हैं, जो जो चीज़ें हो रही है, जैसे रामबान आप लोग देख सकते हैं, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये आपको एक साल तक बहुत एग्जाम में तंग करेगी आ, क्योंकि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आ, अगर अब मैं यहाँ पे बात करूँ जी ट्वेंटी की group of twenty health working group की जो मीटिंग हुई है ये कहाँ हुई है? ये हुई है गोवा में, गोवा की कैपिटल पनाजी में यहाँ पे इसको मीटिंग को किया गया है, तो आपको ये याद रखना है। रामबान जो है ये बेसिकली बनाया गया है कि जो कोविड नाइन्टीन का पेंडेमिक था उस तरीके की अगर कोई चीज़ आती है तो उसको टैकल करने के लिए। तो और साथ ही साथ वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने भी डिक्लेयर कर दिया कि अब कोविड इतना ज़्यादा दुनिया के लिए खतरनाक नहीं है, लेकिन कोविड है, आज भी है, एग्जिस्ट कर रहा है, लेकिन जितना पहले था उतना नहीं है। तो ये चीज़ें याद रखना। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की अगर मैं बात करूं, अभी हाल ही में आपको बताना है trends in world military expenditure 2022 की जो रिपोर्ट आई है सिप्री के द्वारा, यानी कि Stockholm International Peace Research Institute के द्वारा अप्रैल 2023 में, इसमें से कौन सी स्टेटमेंट ऐसी है जो कि सही है? तो मैं आपको पहले सीधा सही वाली ही बता देता हूँ, यहाँ पे आप लोग इसको एक बार नोट कर लीजिएगा।
इसमें जो ऑप्शन बी है वो गलत है। वर्ल्ड मिलिट्री का जो एक्सपेंडिचर है वो आठवें साल लगातार ज़्यादा जो है वो ग्रू करा है, कितने परसेंट से, 3.7% के हिसाब से। इसके साथ साथ अगर मैं बात करूं जो यूनाइटेड स्टेट्स के द्वारा टॉप किया गया है इस लिस्ट में, और सेकंड पे चाइना है जो कि सबसे ज़्यादा खर्च करते हैं किसके ऊपर, अपने आ, आ, जो मिलिट्री एक्सपेंडिचर्स हैं उनके ऊपर। तो आंसर इसका हो जाएगा आपका ओनली ए एंड सी। जो ऑप्शन नंबर बी है वो यहाँ पे गलत है। आ, इंडिया जो है ये थर्ड लार्जेस्ट स्पेंडर यहाँ पे नहीं है, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है आप लोगों को। आ, अब अगर यहाँ पे क्वेश्चन बनता है कि अगर इंडिया थर्ड लार्जेस्ट नहीं है तो इंडिया कौन से पॉइंट पोजीशन पे है, तो याद रखना इंडिया जो है वो फोर्थ लार्जेस्ट एक्सपेंडिचर जो है वो करता है अपनी मिलिट्री के ऊपर। थर्ड कौन सा है, तो थर्ड है यहाँ पे रशिया, ठीक है। ये सीक्वेंस भी याद रख लेना, इंडिया का रैंक भी पूछा जा सकता है और साथ ही साथ ये भी पूछा जा सकता है कि टॉप किसके द्वारा किया गया है। तो ये दोनों question exam point of view से इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, अभी प्रेसिडेंट कौन बनी है, twenty second president of Bangladesh कौन बनी है, तो ये बता दूं ये बने हैं एमडी साहबुद्दीन। इनका बारे में मैंने आपको पिछले भी Current Affairs में बताया था, वापस से बता रहा हूँ क्योंकि अब ये ऑफिशियली जो है वो बन चुके हैं। ये फ्रीडम फाइटर थे, फॉर्मर जज रह चुके हैं और अब प्रेसिडेंट बने हैं बांग्लादेश के। बांग्लादेश की अगर पूछा जाएगा प्रधानमंत्री कौन है, तो वो है शेख हसीना, ठीक है। ये पॉइंट्स भी याद रखिएगा, स्टैटिक जीके की फॉर्म में आपसे पूछा जा सकता है। नेक्स्ट के ऊपर अगर हम बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है कि अभी हाँ हम लोगों ने ऑब्जर्व करा है world book and copyright day 2023 का 23 अप्रैल के दिन, इसकी थीम क्या थी? तो देखो हर डे इंपॉर्टेंट डे के साथ साथ उसकी थीम आजकल एग्जाम में ज़्यादा पूछी जाती है। तो इम्पोर्टेंट थीम जो थी वर्ल्ड बुक डे की वो क्या थी? आ, वो आ, थी इंडिजिनियस लैंग्वेजेस। इसको आप लोग याद रखिएगा, इंडिजिनियस लैंग्वेजेस। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि ये जो हर साल ऑब्जर्व किया जाता है ये किसके द्वारा किया जाता है, तो ये हर साल डे ऑब्जर्व करता है यूनेस्को, यानी कि United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. आप लोगों को कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की बात करूं, वापस से आप लोग देख सकते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा अभी हाल ही में बहुत सारी इनॉग्रेशंस करी गई थी केरला में, जिसमें आप लोगों को बताना है कि कौन सी सही है। आजकल इस तरीके के क्वेश्चंस आपके ज़्यादा फ्रेम होते हैं, तो इस तरीके के क्वेश्चंस को आप लोगों को आ, मैं पहले सीधा आंसर बता देता हूं, उसके बाद हम लोग इसको डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे ये जो क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं, इसमें तीनों की तीनों जो चीज़ें हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा जो है इनॉग्रेट करी गई थी, जिसमें सबसे पहले इन्होंने एक फाउंडेशन स्टोन रखा था जो कि वेरियस डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स थे, जिसकी टोटल कॉस्ट थी बत्तीस सौ करोड़ रुपए। इसके अलावा डेवलपमेंट प्रोजेक्ट जो थे जिसमें इंडिया का पहला वाटर मेट्रो जो होगी केरला में। अब यहाँ पे इसका क्या इंपॉर्टेंट बनता है कि अब क्वेश्चन ये फ्रेम हो सकता है। अब यहाँ पे क्वेश्चन बन सकता है सीधा कि जो पहली वाटर मेट्रो की बात की जा रही है वो केरला में किस जगह पे बनेगी, तो वो कोची में बनाने की बात करी गई है कोचिन शिपयार्ड के द्वारा। और इसी के साथ साथ केरला का पहला वंदे भारत एक्सप्रेस जो है वो भी तिरुवनंतपुरम से लेके कासरगोड तक चलेगा। तो ये लोकेशंस को भी आप लोगों को याद रखना है। साथ ही साथ पहला डिजिटल साइंस पार्क जो है वो भी तिरुवनंतपुरम में जो है वो बनाया गया है ताकि डिजिटल इंडिया को बूस्ट किया जाए। यहाँ पे तीन क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट है। पहला, अगर ज़्यादा डिटेल में गए तो ये पूछा जाएगा कि टोटल कॉस्ट कितनी थी, जो कि पूछे जाने के चांसेस कहीं ना कहीं कम है। लेकिन जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो ये है कि जो केरला में वंदे भारत ट्रेन चलेगी वो कहाँ से कहाँ तक होगी। देखो, जब वंदे भारत की पहली ट्रेन चलाई गई थी तो बहुत सारे एग्जाम्स में पूछा गया था कि इसकी लोकेशन क्या क्या है, यानी कि इसके स्टेशंस कहाँ कहाँ पे है, कहाँ से कहाँ तक चलेगी। तो इसी तरीके से ये क्वेश्चन आपको पूछने जाने के चांसेस बढ़ जाते हैं क्योंकि वंदे भारत अभी भी न्यूज़ में काफ़ी ज़्यादा रहती है, तो ये आपसे डायरेक्टली पूछा जा सकता है। ठीक है, यहाँ तक नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। अभी हाल ही में डिपार्टमेंट ऑफ लैंड रिसोर्सेज की बात की जाए, मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के द्वारा जो डेटा रिलीज किया गया है, कितनी ऐसी स्टेट्स या यूटी है जिन्होंने अडॉप्ट करा है national generic document registration system for land records. तो देखो यहाँ पे ये अगर पूछा जाएगा तो आप लोगों को याद रखना, टोटल अभी आज की डेट में 28 स्टेट्स प्लस यूटीज ऐसी हैं जिन्होंने इस आ, सिस्टम को अपनाया है, आ, जिसके तहत जो जितना भी आप लोगों का डॉक्यूमेंट रजिस्ट्रेशन होती है वो सारा इसके अकॉर्डिंग लैंड रिकॉर्ड्स के जो है वो रखा जाएगा। 28 यहाँ पे जो है वो कर चुकी हैं, ई रजिस्ट्रेशन जो है वो चल रही है। तो ये डेटा याद रखना है आप लोगों को। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं। वर्ल्ड मलेरिया डे हर साल 25 अप्रैल को मनाया जाता है। इसकी थीम क्या थी? वर्ल्ड मलेरिया डे के थीम थी time to deliver zero malaria, invest, innovate and implement. तो ये तीनों आप लोगों को पॉइंट भी याद रखने हैं और ये भी आपसे डायरेक्टली पूछा जा सकता है। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। अप्रैल के लास्ट हफ्ते में गवर्नमेंट ऑफ राजस्थान ने अनाउंस करा था कि तीन नई वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन रिजर्व जो हैं, अब ये क्वेश्चन आज का आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये आप लोगों के क्वेश्चंस बनते हैं सारे के सारे स्टैटिक जीके की फॉर्म में, जो आप लोगों को फिर आप लोग सारे नेशनल पार्क से सब उठा के याद करना शुरू कर देते हैं, तो ऐसा नहीं है। अब यहाँ पे पहले तो आपको इन तीनों के नाम याद रखने हैं। राजस्थान ने जो नई तीन कंजर्वेशन साइट्स बनाई हैं कहाँ कहाँ पे है। सबसे पहले सुरसान है बारान बारन में, खिंचान है जोधपुर में, हमीरगढ़ है आपकी भिलवाड़ा में। ये तीनों को मिला के आज की डेट में राजस्थान में टोटल कितनी कंजर्वेशन रिजर्व जो है वो बन गई है, तो आपको बता दूं टोटल आज की डेट में राजस्थान में है 26, ये याद रखना। इसके साथ साथ अगर आपसे पूछा जाए कि रामसर साइट्स कितनी है हमारे यहाँ पे इंडिया में खास तौर पे, तो वो है 75। यूनेस्को की हेरिटेज साइट्स कितनी है, वो है 40। आज की डेट में ये बढ़ जाएंगी, आने वाले टाइम में जैसे लिस्ट आएगी तो हो सकता है चेंजेस आपको यहाँ पे देखने को मिले, एक दो और ऐड हो जाए, बट फिलहाल आपको ये याद रखना है, ये भी बैक टू बैक पूछे जाते हैं। और तीन नई ऐड करने के बाद तो टोटल कितनी हो चुकी है, तो टोटल अब यहाँ पे हो चुकी है 26। पांच बार चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं पर, पंजाब के। मैं आंसर यहाँ पे आपको बता देता हूँ, प्रकाश सिंह बादल, इनका निधन हो गया है। पेपर में ऑबिचुअरीज पे क्वेश्चन किस तरीके से फ्रेम होते हैं आज की डेट में, जो ज़्यादातर आज की डेट में ट्रेंड चल रहा है वो ये पूछा जा सकता है कि प्रकाश सिंह बादल किस फील्ड से थे। देखो अब यहाँ पे आप लोगों को पता है ये पॉलिटिशियन थे। कई बार क्या होता है पेपर में क्वेश्चन को और ट्रिकी करने की कोशिश की जाती है, तो वहां पे पूछ लिया जाता है कि ये किस पार्टी से बिलोंग करते थे, तो ये कहते थे शिरोमणि अकाली दल से बिलोंग। तो यहाँ पे इसको भी याद रखना है, इस पॉइंट को भी याद रखना। और लगातार मतलब पांच बार, लगातार नहीं बट पांच बार ये चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं पंजाब के, और 1947 से जो है इनका ये पॉलिटिकल करियर शुरू हुआ था। तो ये बहुत ही ज़्यादा दिग्गज माने जाते थे पंजाब में, तो इनको यहाँ पे याद रखिएगा, इसलिए इंपॉर्टेंट ऑबिचुरीज में इनको ऐड किया गया है। वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी डे ये मनाया जाता है हर साल 26 अप्रैल के दिन। इस बार इसकी थीम क्या थी? इसकी थीम थी women and intellectual property accelerating innovation and creativity. देखो जितनी भी इस बार मैं थीम्स डिस्कस कर रहा हूँ वो थीम्स पे थोड़ा सा स्ट्रेस ज़्यादा रखना, क्योंकि सारे के सारे जो डेज हैं ये बहुत बार पहले पूछे जा चुके हैं। जैसे इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी डे पूछा जा चुका है बहुत बार, बहुत सारे वेरियस एग्जाम्स में ये पूछा गया है। तो जो इंपॉर्टेंट डेज बार बार रिपीट होते हैं, तो इस बार उन, अब ऐसा नहीं कि डे इंपॉर्टेंट नहीं रहा, डे आज भी उतना ही इंपॉर्टेंट है, लेकिन इनकी थीम आजकल ज़्यादातर पेपर में जो है वो देखने को मिलती है। तो यहाँ पे इस थीम को याद रखना। वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन की अगर मैं बात करूँ, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो इसका हेडक्वार्टर है जिनेवा में, जिनेवा स्विट्जरलैंड में। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 15 की बात की जाए तो अभी हाल ही में name the eighth titular Prince of Arcot who has recently received the Indo-Australian Association Meritorious uh, Service Award 2023। तो किसे मिला है ये अवार्ड uh, जो कि uh, काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है? ये मिला है uh, नवाब मोहम्मद अब्दुल अली को।
इन्हें इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ये इंडो ऑस्ट्रेलियन एसोसिएशन जो है ये अवार्ड्स को देती हैं जो अपनी फील्ड में बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं। तो यहाँ पे इसको याद रखना, ये भी आपसे पूछा जा सकता है क्योंकि जिस भी कभी इंडियन को इस तरीके के अवार्ड्स मिलते हैं तो ये चीज़ें एग्जाम में देखने को मिलती है। नेक्स्ट पे आते हैं, April 2023 में मिनिस्ट्री ऑफ Finance ने अप्रूव करा था upgradation of dash company to a Navratna central public sector enterprises from category 1 to mini Ratna CPSC. देखो अब यहाँ पे अगर बात करूँ तो रेल विकास निगम को जो है उसको अप्रूव कर दिया, अब उसको एक नवरत्न स्टेटस दे दिया गया। हम लोगों ने JKPSI के पेपर में देखा था कि इस तरीके के क्वेश्चन जो है आपको देखने को मिले थे कि कितने हैं कितने नहीं। आ, तो ये कौन अप्रूव करता है, सबसे पहला पॉइंट तो यहाँ पे आता है, ये करते हैं ministry of finance. Ministry of finance ने अप्रूव करा है रेल विकास निगम लिमिटेड को। अब ये Navratna central public sector enterprise जो है आ, उस कैटेगरी से आ, उसको मिनी रत्न में एंटर कर दिया गया है। तो यहाँ पे याद रखिएगा। और इसी के साथ साथ एक पॉइंट और याद रखना, आ, इसी सा, इसी साल में ही जो RVNL है यानी कि रेल विकास निगम निगम लिमिटेड, इनको एक इनकी इनकॉर्पोरेटेड सब्सिडरी थी जिसका नाम था काइनेट रेलवे सॉल्यूशन लिमिटेड, उसको भी यहाँ पे जो है अलग कर दिया गया। तो यहाँ पे दो पॉइंट्स याद रखना, आपको ये दोनों के दोनों पॉइंट एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं, कौन सी कंपनी ऐसी है जिसने डेवलप करा है world first liquid nano DAP यानी कि di ammonium phosphate that was launched by the union minister of home affairs Amit Shah in April 2023। तो देखो ये किस कंपनी के द्वारा पहला लिक्विड फॉर्म में नैनो डैप जो है ये डेवलप करा गया है, ये आपका साइंस एंड टेक्नोलॉजी में पूछा जा सकता है। तो ये किस कंपनी के द्वारा करा गया है, तो देखो ये किया गया है इफ्को के द्वारा यानी कि Indian farmer fertiliser corporate corporation के द्वारा इसको जो है आ, ये लॉन्च किया गया है नैनो डैप। अब यहाँ पे पेपर में डायरेक्ट आपसे डैप की फुल फॉर्म भी पूछी जा सकती है। तो ये है डाई अमोनियम फॉस्फेट। तो इस पॉइंट्स को भी आपको याद रखना है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग, एक सेकंड रुकिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। अभी April में ही 14 दलाई लामा जो हमारे हैं इन्होंने रिसीव करा है रमन मैग्सेसे अवार्ड को इन पर्सन आफ्टर 64 इयर्स। तो देखो यहाँ पे एक क्वेश्चन क्यों न्यूज में था, रमन जो रमन मैग्सेसे अवार्ड है ये जो लास्ट टाइम मिला था वो मिला था तकरीबन 1959 में इन्हें दलाई लामा को। उसके बाद ये अब इन्हें यहाँ पे जो 1959 का जो अवार्ड था वो अब जाके इनको मिला है। ऐसा नहीं है कि ये इस साल का अवार्ड है, ये 1959 में जो रमन मैग्सेसे अवार्ड सम्मानित किए गए थे वो मिला था तिब्बतन जो स्पिरिचुअल लीडर हैं दलाई लामा, उन्हें अब जाके यानी कि आफ्टर 64 इयर्स ये अवार्ड हैंड ओवर किया गया है। तो इसीलिए ये न्यूज़ में बहुत ज़्यादा था, ये आप लोगों को याद रखना है। अब रमन मैग्सेसे अवार्ड क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि इसे नोबेल प्राइज ऑफ एशिया भी कहा जाता है। अब ये पॉइंट जो है इसको भी याद रखना है। स्टैटिक जीके के में पूछा जाएगा कि इनमें से कौन सा अवार्ड ऐसा है जिसे नोबेल प्राइज ऑफ एशिया का नाम से जाना जाता है। अब ये अवार्ड इन्हें 1959 में मिल चुका था, बट इन्हें हैंड ओवर अगर पूछा जाए इन पर्सन, यानी कि इन्हें दिया कब गया है, वो 64 इयर्स के बाद दिया गया है। बहुत सारे बीच में जो इश्यूज चल रहे थे उन सब के बाद ये अब इन्हें यहाँ पे ये अवार्ड जो है वो मिला है, तो इसको याद रखना। अब ये भी डेट भी याद रखना, आपको ये भी पूछा जा सकता है कि कौन सा था वो। नेक्स्ट पे आते हैं, name the company that has recently won first prize in the metal of steel Ispat Rajbhasha Samman. Ispat Rajbhasha Samman जो है ये मिला है आर आई एन एल को, यानी कि राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड को इस सम्मान के से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग, कौन सी ऐसी पर्सनालिटी है जिन्होंने रिसेंटली पहले इंडियन बने हैं in six years to get on podium in the first round of the Rocket British F four championship held at England United Kingdom. तो देखो अभी तक आप लोगों ने देखा है कि इंडिया क्रिकेट की अगर मैं बात करूं खासतौर पे, उसमें बहुत अच्छा परफॉर्म करता है। बहुत सारे इवेंट्स हम लोग यहाँ पे बड़ी बड़ी लीग्स जो है वो स्पॉन्सर करते हैं और करवाते हैं, जिसमें आईपीएल आ जाती है। लेकिन आजकल एग्जाम की अगर मैं बात करूँ, एग्जाम में इस तरीके के क्वेश्चंस आपको ज़्यादा देखने को मिलते हैं। एग्जाम में ये नहीं पूछा जाएगा, बहुत रेयर केसेस होते हैं कि पूछा जाएगा कि ऑरेंज कैप किसको मिली है या पर्पल कैप किसको मिली है, क्यों? क्योंकि सबको पता है। लेकिन ये जो क्वेश्चन है, क्योंकि पहले इंडियन बने हैं जिन्होंने छः साल के अंदर अंदर पोडियम पे ख़त्म करा है, इनका नाम क्या है? इनका नाम है जेडन पेरियात, ठीक है। अब यहाँ पे ये पूछा जा सकता है कि ये कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड हैं, तो याद रखना ये एफ वन रेसर हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है। कहाँ पे इवेंट हुआ है ये भी याद रखना, यूनाइटेड किंगडम में हुआ था, जिन्होंने जिसपे इन्होंने पोडियम में फिनिश करा है। पोडियम मतलब टॉप तीन पोजीशंस पे ही आए हैं, थर्ड इन्होंने ख़त्म करा है, और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। इंडिया की पहली केबल स्टेट रेलवे ब्रिज जो है, ये मुझे पता है कि मैक्सिमम बच्चे इसका आंसर पहले ही करना शुरू हो चुके हैं। अंजी खाद ब्रिज जो है ये कि रेडी हो जाएगी इस महीने तक, यानी कि मई 2023 में हो जाएगी। यानी कि टोटल इसमें इन्वेस्टमेंट है 400 करोड़। कहाँ पे है? ये है जम्मू कश्मीर में। जम्मू कश्मीर में किस जगह पे है आ, ये तो अगर आपसे पूछा जाएगा तो जम्मू कश्मीर में ये है रियासी डिस्ट्रिक्ट में।
और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ऑल ओवर इंडिया के सब एग्जाम्स के ऊपर। अगर पूछा जाएगा किस रिवर पे है, तो जैसे कि आप लोग नाम देख सकते हैं, ये किसकी ट्राइब्यूटरी है ये पूछा जा सकता है। तो ये चिनाब रिवर की ट्राइब्यूटरी ट्राइब्यूटरी है आंजी, उस पर बनाया गया है और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि पिछले काफ़ी टाइम से चल रहा था, न्यूज़ में बहुत था, तो ये अब बन के तैयार हो चुका है। तो ये पहला केबल स्टेड रेलवे ब्रिज जो है ये बना दिया गया है। इसके अलावा अब एक और क्वेश्चन, ट्रिकी को क्वेश्चन होगा, एक और ऐसा ब्रिज न्यूज़ में है, बहुत जम्मू कश्मीर में ही है, जो बहुत न्यूज़ में है और उसका काम भी ऑलमोस्ट खत्म होने की कगार पे, आपको बताना उसका नाम क्या है। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेकंड की अगर बात करूँ, एज पर मार्केट कैपिटलाइजेशन यानी कि एम कैप जिसको हम लोग कहते हैं, किसने ओवरटेक कर दिया है इन्फोसिस को और वो इंडिया की सिक्स लार्जेस्ट कंपनी बन चुकी है, जबकि रिलायंस आज भी टॉप पे है। तो देखो आईटीसी जो है उसने ओवरटेक कर दिया है यहाँ पे इन्फोसिस को और ये अब किस पोजीशन पे आ चुकी है, ये बन चुकी है सिक्स पोजीशन पे। लेकिन पेपर में या तो टॉप पूछा जाता है, आ, वो आपको याद रखना है, वो आज भी रिलायंस ही है। रिलायंस के बाद सेकंड पोजीशन पे कौन था, वो है टीसीएस। थर्ड पे कौन सी है अगर आपसे पूछा जाएगा वो है एचडीएफसी। तो बस आपको इतने याद रखने हैं, ज़्यादा आपको डिटेल में नहीं जाना। हाँ, इस इस लिस्ट में चेंजेस बहुत कम होते हैं, इस बार जो चेंज हुआ है वो आप लोगों के सामने है, क्योंकि वैल्यूएबल कंपनीज में सिक्स पोजीशन पे जो है वो आपके आईटीसी जो है वो आ चुकी है। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड की अगर मैं बात करूं, अभी हाल ही में कौन सा पॉइंट इसमें ऐसा है जो सही है as per green world awards 2023 के जो प्रेजेंट किए गए थे ग्रीन ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा April 2023 में। तो देखो यहाँ पे अगर मैं आपसे बात करूँ, आ, सीधा मैं पहले आपको आंसर बताता हूँ इसका क्या है, फिर हम लोग हर एक ऑप्शन को यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो जो अभी हाल ही में ग्रीन वर्ल्ड अवार्ड्स दिए गए थे, इसका आंसर है ऑप्शन वन एंड ऑप्शन टू, यानी कि थर्ड ऑप्शन गलत है, यानी कि एक्चुअल आंसर तो इसका ऑप्शन नंबर फोर है। अब बात करते हैं थोड़ा सा डिटेल में। वेदांता जो है उसको मिला है global gold award environmental policy और मैनेजमेंट कैटेगरी के लिए। इसके अलावा अगर मैं बात करूं पावर ग्रिड कॉरपोरेशन जो है उसको अवार्ड मिला है ग्लोबल गोल्ड अवार्ड का सीएसआर यानी कि कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी कैटेगरी में। तो ये दोनों आपको याद रखने हैं, ठीक है। इन दोनों को यहाँ पे अभी हाल ही में इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। इसके साथ साथ आपको ये भी याद रखना है कि इनकी कैटेगरी कौन सी थी, कि किस कैटेगरी में इन्हें इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो ये पॉइंट्स भी आपको याद रखने हैं। पॉइंट नंबर थर्ड जो है वो गलत है। ग्लोबल दिल्ली मेट्रो को global silver award environmental category में जो है वो नहीं दिया गया है। यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे अगर हम चलते हैं, Ajay warrior, Ajay warrior bilateral training exercise है, बहुत टाइम से चलती आ रही है। यहाँ पे क्वेश्चन तीन तरीके से बन सकता है, ये हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस भी करा था हमारे इंस्टाग्राम पे या टेलीग्राम पे, हम लोग इस तरीके के क्वेश्चंस को शेयर कर देते हैं। आ, अगर मैं यहाँ पे बात करूँ आप लोगों से इस पर्टिकुलर एक्सरसाइज के बारे में, पहला क्वेश्चन बनता है कि ये हुई कहाँ पे। अजय वॉरियर जो हुई है ये हुई है सलिसबुरी प्लेन्स में, जो कि यूनाइटेड किंगडम में है। एडिशन कौन सा था, अगर आपसे एडिशन पूछा जाएगा तो ये सेवन्थ एडिशन था। आ, इंडियन आ, जो हमारी फोर्सेस हैं वो ब्रिटिश आर्मी और इंडियन आर्मी की तरफ से कौन, अगर पूछा जाएगा इंडियन आर्मी की तरफ से कौन गया था तो वो गई है बिहार रेजिमेंट। ठीक है, ये पॉइंट भी याद रखना। अभी तक इस लेवल पे पहुंचा नहीं है कि इंडिया से कौन सी गई है, बट ये जो ट्रेडिशनल क्वेश्चन है वो चेंज हो चुके हैं कि एडिशन कौन सा था, कहाँ पे हुई है, किस किस के बीच में होती है, यूनाइटेड किंगडम और इंडिया के बीच में। अब मुझे ऐसा लगता है कि लेवल कहीं ना कहीं कभी ना कभी बढ़ेगा, तो आपको ये भी याद रखना है कि इंडिया की तरफ से कौन गया था। ठीक है, इसमें दो सोल्जर गोरखा राइफल्स के भी थे, बट मेजोरिटी जो थे, मेजर जो सोल्जर्स गए थे वो बिहार रेजिमेंट से गए हैं यहाँ पे पार्टिसिपेट करने के लिए। Who has recently won men single title at the 2023 Barcelona Open Banc Sabadell, जिसको हम बार्सिलोना ओपन 2023 भी कहते हैं, for the second consecutive time, लगातार दूसरी बार इन्होंने जीता है ये। तो इनका नाम आप लोग याद रखना, स्पेन से बिलोंग करते हैं ये, इनका नाम है कार्लोस अल्कराज। तो इन्होंने ये इवेंट को जीता है बार्सिलोना ओपन। पेपर में पूछा जाएगा कि ये कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, तो अब आपके लिए ये होमवर्क है, आपको बताना है कि ये बार्सिलोना ओपन जो है ये कौन से स्पोर्ट में खेला जाता है। तो ये आज मैं आपको <coughs> सॉरी होमवर्क देके जा रहा हूं, इसका आंसर आप लोग लिख के बता दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोफेशनल डे 2023 ऑब्जर्व किया गया है किस दिन? तो देखो आपको बता दूं, ये जो दिन है ये मनाया जाता है Wednesday of the last full week in April, यानी कि जिस अप्रैल में लास्ट जो वेडनेसडे होता है उस दिन को मनाया जाता है यहाँ पे। और ये इस साल का था तो ये था 26 अप्रैल के दिन। तो यहाँ पे इस पॉइंट को आप लोग याद रखना, ये आपसे पूछा जा सकता है कि कब मनाया जाता है। डेट आपको नहीं दी जाएगी, 26 अप्रैल मुझे नहीं लगता पूछा जाएगा, आपसे पूछा जाएगा कि एग्जैक्ट किस वीक के आ, किस डे पे मनाया जाता है। तो ये लास्ट वेडनेसडे को मनाया जाता है एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोफेशनल्स वीक। इसी के साथ साथ एक और बहुत इंपॉर्टेंट डे है, ये भी आप लोगों के सिलेबस में ऑलरेडी जैसे मेंशन रहता है, नेशनल पंचायती राज डे जो है ऑब्जर्व करा गया है किस दिन को मनाया जाता है, तो ये 24 अप्रैल के दिन मनाया जाता है हर साल, ताकि यहाँ पे जो पंचायती सिस्टम था वो शुरुआत हुई थी 1993 में, तो यहाँ पे इस दिन को मनाया जाता है। जो ग्रास रूट लेवल तक डिसेंट्रलाइजेशन की बात की जाती है उसको ध्यान में रखते हुए ये चीज़ को ऑब्जर्व किया जाता है। तो टोटल अगर आज आपसे पूछा जाए कौन सा एडिशन था इसका, तो ये फोर्टीन्थ एडिशन था, ठीक है, और 30 साल जो है इसके पूरे हो चुके हैं। अब यहाँ पे अगर क्वेश्चन पूछा जाए आप लोगों से कि वाई ट्वेंटी फोर, कि 24 अप्रैल के दिन ही क्यों हम लोग ये मनाते हैं। 24 अप्रैल के दिन जो है इसलिए मनाया जाता है क्योंकि जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें ये आया था सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट जो है जिसमें पंचायती राज पे बात की जाती है, ये हमारी 24 अप्रैल के दिन ही आई थी और इसीलिए ये 24 अप्रैल से ही मनाया जाता है और इसे ऑब्जर्व किया जाता है। स्वच्छ भारत मिशन की अगर मैं बात करूं यहाँ पे अभी हाल ही में, सॉरी यहाँ पे अगर बात करूं कौन सा ऐसा बैंक है जिसने रिसेंटली कन्फर करा है with an award from the हुडको for its outstanding contribution towards the housing sector of of the country under the Pradhan Mantri Awas Yojana, जिसमें सब्सिडी स्कीम जो है वो दी गई थी। तो इस अवार्ड की अगर मैं बात करूं, ये इंपॉर्टेंट क्यों होगा आप लोगों के लिए, क्योंकि जे एंड के बैंक को ये अवार्ड मिला, जम्मू कश्मीर बैंक यहाँ पे इस अवार्ड को जीता है। और साथ ही साथ एक जल्दी ही मेजर रिक्रूटमेंट की भी बात की जा रही है कि जे एंड के बैंक की होने वाली है, तो जब ऑफिशियल आएगा वो हम अलग से डिस्कस करेंगे। अब हुडको क्या होता है, अब हुडको की अगर मैं बात करूं तो इसका है housing and urban development corporation limited, इन्होंने ये सम्मानित करा है जे एंड के बैंक को, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। नेक्स्ट, हाँ यहाँ पे एक और चीज़ याद रखनी है आप लोगों को, आपको ये भी याद रखना है कि किस कैटेगरी के अंडर इनको ये अवार्ड मिला है। क्रेडिट लिंक्ड सब्सिडी स्कीम के लिए इन्हें इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट पे आते हैं, फिल्म फेयर का अभी हाल ही में अवार्ड हुआ है, हुंडई फिल्म फेयर अवार्ड से। अब आप लोगों को पहला क्वेश्चन आता है कि ये क्या है, ये होते हैं टाइटल स्पॉन्सर्स। जैसे आप लोग आईपीएल देख रहे हैं वो किस नाम से है, वो है टाटा। कई बार पेपर में ये भी पूछा जा सकता है कि इनके टाइटल स्पॉन्सर्स कौन से थे। तो अब दूसरी चीज आती है फिल्म फेयर अवार्ड्स के ऊपर कौन सा एडिशन था, तो ये सिक्सटी एट्थ एडिशन था जो कि महाराष्ट्र में हुआ है। पूरी डिटेल मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दी थी, मैं एक बार फिर से आपको जल्दी में बता देता हूँ। बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला था आलिया भट्ट को गंगूबाई के लिए। बेस्ट एक्टर का अवार्ड अगर पूछा जाए आप लोगों से कि किसको मिला है, तो नहीं, यहाँ पे ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक और मिलता है जो कि लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड होता है, तो ये भी याद रखना, ये इस बार मिला था प्रेम चोपड़ा को, ठीक है। बाकी लिस्ट जो है वो हम लोगों ने हमारे टेलीग्राम और इंस्टाग्राम पे शेयर कर दी है, आप वहां से पूरे डिटेल में पढ़ सकते हैं। ये रिवीजन के तौर पे लेक्चर होता है, या फिर आप लोग ही कमेंट बॉक्स में मुझे सारी डिटेल बता देना कि किस किस को कौन सी कैटेगरी में अवार्ड को मिला है यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, जैसे संजय लीला भंसाली को भी मिला था अभी।
खोंगजोम डे ये हर साल मनाया जाता है किस जगह पे? तो ये पहले तो बता दूं, ये वन थर्टी सेकेंड एडिशन था, बहुत ही पुराना दिन है। एंग्लो मणिपुर वॉर जो हुई थी, अब यहाँ से आप लोगों को आंसर भी मिल चुका है। जो एंग्लो मणिपुर वॉर 1891 में हुई थी उसको याद करते हुए ये मनाया जाता है खोंगजोम डे। जो खोंगजोम वॉर हीरोज थे उनको याद करने के लिए और उनको ट्रिब्यूट पे करने के लिए बैटल ऑफ खोंगजोम बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो आज की डेट में मणिपुर में एक इशू चल रहा है। अब वो इशू क्या चल रहा है वो भी आप लोगों को पता होना चाहिए। मणिपुर में बहुत ही ज़्यादा इस समय डिस्टर्बेंस चल रही है। आ, वहाँ पे एक कम्युनिटी है, अब उसका नाम भी आपको याद रखना है, मिट्टई कम्युनिटी है। आ, उनको अभी यहाँ पे आ, उनकी तरफ से डिमांड की जा रही है पिछले लगभग 10-12 साल से कि उन्हें एसटी स्टेटस जो है, शेड्यूल ट्राइब जो है, उसमें कंसिडर किया जाए। तो उस पे अभी मिला नहीं है। पहला पॉइंट ये याद रखना, सिर्फ गवर्नमेंट को ये कहा गया था कि आप कंसीडर कर सकते हैं इस चीज़ को कि मैतेई ट्राइब जो है उन्हें ये मिलना चाहिए या नहीं। उसके बाद जो ट्राइबल ग्रुप्स थे बहुत सारा वहाँ पे विवाद हुआ। अगर पॉपुलेशन की बात करूँ तो अप्रॉक्सीमेट 65% पॉपुलेशन जो है वो मैतेई कम्युनिकेशन कम्युनिटी की है मणिपुर में। तो ये बहुत एक बड़ा इशू है, अगर इस पर आपको डिटेल में चाहिए होगा मैं आपको बता दूंगा। बट हाँ, पेपर में जितना खोंगजोम डे इंपॉर्टेंट है उतना ही आपसे ये मैतेई कम्युनिटी पे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, क्योंकि ये न्यूज़ में बहुत ज़्यादा है आज की डेट में। तो ये थे हमारे important current affairs last week of April के। फर्स्ट वीक के Current Affairs भी आप लोगों को मैं जल्दी दे दूंगा, और जो रिवीजन वाली क्लास होती है क्विक रिवीजन की, जिसमें आपको आ, सारे के सारे क्वेश्चन जो हम लोग आप लोगों को प्रोवाइड करते हैं डेली पीडीएफ और उस सब में, वो सब आपको मिल जाएगी कल। तो ऑल द वेरी बेस्ट, पढ़ते रहो, मेहनत करते रहो। बाकी मिलते हैं जल्दी। आ, दो से तीन नई सीरीज हम लोग यहाँ पे शुरू करने वाले हैं, जिसमें आप लोगों को जल्दी मैं उसके बारे में बता दूंगा। तो जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं, आज सी सैट का टेस्ट है, उसको ज़रूर अटेम्प्ट करिएगा। देखिएगा कि क्या आप लोग 33% मार्क्स लेके आ भी पा रहे हैं नहीं। अगर नहीं ले पा रहे तो उसको आप लोग इम्प्रूव करना शुरू कर दीजिएगा। Okay guys, see you soon, bye bye, take care, all the best. मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ। अभी के लिए दीजिए इजाजत, have a nice day, take care.